नमस्कार मद्यप्रदेश इन्वेस्टर समीट के लिए आप सभी इन्वेस्टर्स का उद्द्यम्यों का बहुत बहुत स्वागत है विक्सिद भारत के निर्मान में मद्यप्रदेश के भूमी का बहुत महत्पपून है आस्था आध्यात्म से लेकर परियटन तक एग्रिकल्चर से लेकर एजुकेशन और स्किल्ड डवलप्मेंट तक MP अजब भी है गजब भी है और सजग भी है साथियों मद्यप्रदेश में ये समीट ऐसे समय में हो रही है जब भारत की आजादी का अमरित काल शुरू हो चुका है हम सभी मिलकर विक्सिद भारत के निर्मान के लिए जूटे हुए हैं और जब हम विक्सिद भारत की बात करते हैं तो ये सिर्फ हमारी एस्पिरेशन नहीं है बल्कि ये हर भारतिय का संकल्प है मुझे खुशी है हम भारतिय ही नहीं बल्कि दुनिया की हर संस्ता हर एक्सपर्ट इसको लेकर आस्वस्त दिख रहा है अधर प्रिश्थिस्ट प्राइबरट की लेडिना सम्ट स्टेण लेडिस्ट इस टेंट्स सब्स्ट इस तो स्क्राइबर लेगर का लेडिस्ट vs. इस विक्सिर्ट भारतिया ि they are strong macroeconomic fundamentals oczywiście OECD have said that India will be among the fastest growing economist in the G20 group this year According to Morgan Stanley in the next four five years the CEO ai mckenji had said that this is not only India's decade, but India's century, institutions, and credible voices that track the global economy have unprecedented confidence in India. The same optimism is also shared by global investors. Recently, a prestigious international bank conducted a survey. They found that a majority of the investors preferred India. Today, India is receiving record-breaking FDI. Even your presence among us reflects this sentiment. Friends, this optimism for India is driven by strong democracy, young demography, and political stability. Due to this, India is taking decisions that boast ease of living and ease of doing business. Even during a once in a century crisis, we took the path of reforms. India has been on the path of reform, transform, and perform since 2014. The Atman Nirvar Bharata Bhyan has imparted greater momentum to it. As a result, India has become an attractive destination for investment. The point. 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 है कि कैसे बीते आठ वर्षों में हमने रिफार्म की स्पीड और स्केल को लगातार बढ़ाया है बैंकिंग सेक्टर में रिकेपिटलाइजेशन और गवनर्स से जूड़े रिफार्म्स हो आई बीसी जेशा मोडन रिजॉलुशन फ्रेमबर्ग बनाना हो जी एस्टी के रूप में वन नेशन वन टैक्स जेशा सिस्टिम बनाना हो कॉर्परेट टैस्क को ग्लोबली कॉम्पेटिटिव बनाना हो सोवरीन वेल्ट फंद्स और पैंसन फंद्स को टैक्स में चूट हो अनेक सेक्टर में आटोमेटिक रूट से 100% FDI की पर्मिशन देना हो छोटी छोटी आर्थी गलतियों को डी किमिनलाइज करना हो ऐसे अनेक रिफॉर्म्स के माध्यम से हमने इन्वेस्टमेंट के रास्ते से कई रोडे हटाये हैं आज का नया भारत अपने प्राइवेट सेक्टर की ताकत पर भी उतना ही भरोसा करते हुई आगे बढ़ रहा है हमने डिफेंस, माइनिंग और स्पेस जैसे अनेक स्ट्रेजिक सेक्टर्स को भी प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल दिया है दर्जनों लेबर लॉज को फोर कोर्ज में समाहिच करना भी अपने आप में बहुत बड़ा कदम है साथियों कम्प्लाइंसिस के बोच को कम करने के लिए और उसके लिए केंद्र और राज्य दोनों के स्तर पर अभूत पुर्वा प्रयास चल रहे हैं बीते कुछ समय में करिब चालिस हजार कम्प्लाइंसिस को हटाया जा चुका है हाल ही में हमने नेशनल सिंगल विंडो सिस्टिम शुरू किया है जिससे मद्यप्रदेश भी जूर चुका है इस सिस्टिम के तहट अभी तक लगभग पचास हजार स्विक्रूतियां दी जा चुका है साथियों भारत का आधुलिग होता इंफ्रासक्टर मल्टी मोडल होता इंफ्रासक्टर भी इन्वेस्टमेंट की संभावनाओं को जन्म दे रहा है आट वर्षों में हमने नेशनल हाइवे के निर्मान की स्पीड दोगुनी की है इस दोरान भारत में आपरेशनल एर्पोर्ट की संभ्या दोगुनी हो चुकी है भारत की पॉर्ट हैंडलिंग केपिसिटी और पॉर्ट टन एराउंड में अभुत्पुरा सुधार आया है dedicated freight corridors, industrial corridors, expressways, logistic parks ये नए भारत की पहचान बनते जा रहे हैं PM गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान के रूप में पहली बार भारत में इंफ्रास्ट्रक्चन निर्मान का एक नेशनल प्लेटफरम है इस प्लेटफरम पर देश की सरकारों, एजन्सियों, इन्वेस्टर से जुड़ा updated data रहता है भारत दुनिया के सबसे competitive logistic market की रूप में अपनी पहचान बनाने के लिए committed है इसी लक्ष के साथ हमने अपनी national logistic policy लागू भी की है सातियों, भारत smartphone data consumption में number one है भारत global fintech में number one है भारत IT VPN outsourcing distribution में number one है भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा aviation market और तीसरा बड़ा auto market है भारत के बहतरी digital infrastructure को लेकर आज हर कोई विश्वास से भरा हुआ है ये global growth के लिए कितना जरूरी है ये आप भली भाती जानते हैं भारत एक तरप गाउं गाउं तक optical fiber network पहुचा रहा है वह तेजी से 5G network का विस्तार कर रहा है 5G से हर industry और consumer के लिए internet of things से लेकर AI तक जो भी नए अवसर बन रहे हैं वो भारत में विकास की गती को और तेज करेंगे साथियों इन सारे प्रयासों से ही आज मेक इन इंडिया को नई ताकत मिल रही है manufacturing की दुनियास में भारत तेजी से अपना विस्तार कर रहा है production link incentive scheme के तहट धाई लाग करूर रुपिय से जादा के incentive की गोश्राची जा चुकी है इस scheme दुनिया भर के manufacturers में popular हो रही है इस scheme के तहट अब तक अलग-अलग sectors में लगबग चार लाग करोड रुपिय प्रोडक्शन हो चुका है मद्द प्रदेश में भी इस scheme की वज़े से 100 करोड रुपिय का निवेश आया है MP को बड़ा pharma hub बनाने में बड़ा textile hub बनाने में इस योजना का भी महत्वा है मेरा MP आ रहे investor से आगरह है कि PLI scheme का ज़्यादा से ज़्यादा लाब उठाएं साथियों आप सभी को ग्रीन एनर्जी को लेकर भारत की आकांग्षा से भी जुड़ना चाहिए कुछ दिन पहले ही हमने मिशन ग्रीन हाइडरोजन को स्विकृति दिये ये लगभग आठ लाग करोड उपिय के निवेश की संभावनाओं को लेकर आ रहा है ये सिर्फ भारत के लिए ही नहीं बलकि ग्लोबल डिमांड को पूरा करने का एक अवसर है हजारों करोड उपिय के इंसेंटिवस की विवस्ता इन अभ्यानों के तहत की गई है आप इस महत्वकांख्षी मिशन में भी अपनी भूमी का जरूर एक्स्प्लोर करें साथियों हेल्थ हो एग्रिकल्चर हो नुट्रिशन हो स्कील हो इनोवेशन हो हार लिहाद से भारत में नई संभावनाएं आपका इंतजार कर रही है यह भारत के साथ साथ एक नई ग्लोबल सप्लाई चेन के निर्मान का समय है इसलिए आप सभी का मैं फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस समीट को मेरी अनेक अनेक शुप कामनाएं है मद्द प्रदेश का सामर्थ मद्द प्रदेश के संकल्प आपकी प्रगती में दो कदम आगे चलेंगे मैं आपको विश्वास से कहता हूं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार देवी सजनो माने निप्रधान मंत्री जी ने जैसा कहा आज भारत संभावनाओं का देश है विश्व का सहयोगी भारत हर एक सेक्टर में आगे पढ रहा है माने निप्रधान मंत्री जी का हम बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे